हम है रैड निट्वर्क हम करते हैं जन की बात समाजवादी पार्टी के राष्टिय प्रमुक राष्टिय महासाचीव जी आज कन्डोज में उपस्षित बहुचन समाजवादी के महासाचीव आधड़ी सती मिश्चाजी मंजपर उपस्षित पार्टी के राष्टिय पाध्धै कर्मे नंदा जी आधने शीमती जैवच्छन जी आधने शीमती अलपना मिश्चाजी आधने एमध असंजाब जी और मंच पर उपस्थेत बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश के अध्यश कुश्वाजी जिनके पंडाल में हम और आप सब बैठे हैं जिस स्थान पर हम लोग हर बार चुनाओ के समय पर इखटा होते हैं मनोजी और हमारी समाजवादी पार्टी के सभी पदादिकारी सभी नेता जिलाद देख्श मुन्ना दरोगा जी समाजवादी पार्टी के उपस्थेत सभी हमारी नेतागड और इस कारक्यम में उपस्थेत बड़ी संख्या में हमारे किसान भाई माताई भेने नौजवान साथी और पतकार बंदो मैं सबसे पहले मैं सबसे पहले आई हुए सभी करकरताओं का बहुत बहुत धनिवाद और आभार पिकट करना चाहता हूं मैं साथी साथ आप सब का भारी हूँ मैं आप सब का भारी हूँ और साती साथ आपके जो सो उसा के साथ में कह सकता हूँ जो सो उसा बता रहा है कि जिस समय मद्दान होगा तो यहां से एतिहासिग बोटों से डिमपल यादब जीत करके जाएंगी यह चुनाओ यह चुनाओ देश का चुनाओ है यह कनाओच का चुनाओ तो है लेकिन यह देश का चुनाओ है और देश का चुनाओ मैं सिदे कह रहा हूँ देश का चुनाव मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि जो आज बरतानवान में सरकार है उसने दुख तकलीफ दी है जनता को परिशान किया है उन जनता के साथ धोखा किया है जनता को गुमराख करने का काम किया है जहां देश को आगे जाना चाहिए था ये देश को पीछे ले जाने का काम करने इसलिए देश का चुनाव है ये भारती जनता पार्टी के लोग एक समय पर कहते थे कि अगले पचास साल तक कोई सरकार नहीं आएगी केवल भारती जनता पार्टी की सरकार रहेगी लेकिन जब से बहुजन समाज पार्टी और समाज पार्टी पार्टी का घड़बंदन हो गया है जब से बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी का घड़बंदन हो गया है भारती जन्ता पार्टी सोच रही है कि कौन सी एक सीट जीत पाएंगे कहीं खाता खुलने नहीं जा रहा है खाला कि हम आदिनी सतीर बिश्याजी का बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं आभार पिकट करना चाहते हैं आज आपका कारक्यम यहाँ पर नहीं था कन्योज में आपको आदिनी मैवतिशी के साथ दूसरी जगे जाना था लेकिन हमने निवेदन किया कि आज नामंकन है और कन्योज के चुनाव के शुरुआत है अगर आप रहेंगे तो उससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता है और अगर आप अकेले आते तो बात नहीं बनती बात अधूरी रह जाती जो आपका रिष्टा है वो रिष्टा आपने निवाया और आदिनी है अल्बना मिश्या जी को भी आप ले करके आई है अब कोई ताकत नहीं रोक सकती समाजवादी पार्टी को एतिहासिक बोर्टों से जीतने के लिए ये आपका रिष्टा जाने कितना गहरा रिष्टा है कन्योज से आपने अपना रिष्टा बताया गहरा रिष्टा है आपका सम्मान का रिष्टा है कन्योज की जनता आपका सम्मान करती है लेकिन हम समाजवादी लोगों का बोर्ट का रिष्टा ऐसा है और समाजवादी विचाधारा का विरासत का रिष्टा है कि एक बार डॉक्टर लोहिया जी को जिताया और आज सक समाजवादी पार्टी को यहां की जनता जिता रही है आपका गहरा रिष्टा है हमारा विशारों का रिष्टा है इस कन्योज की जनता से और जहां विशार मिल जाते हैं वहीं गहरा रिष्टा बनता है जहां विशार नहीं मिलते हैं इस लिए ये गड़बन्दन दो दलों का तो है लेकिन ये विशारों का भी गड़बन्दन है ये जमीन पर जो करकरता है उनका मिलन का भी गड़बन्दन है उत्तर प्रदेश में क्या बदलाब आया वो बदलाब तो आपने देखा जब सफा और बस्वा मिल गई तो उत्तर प्रदेश में कैसा बदलाब आया है आप जानते होंगे एक मठ और एक बाबा जी जो मुखिमंद्री है हमारे इंसे अच्छा मुखिमंद्री कोई हो नहीं सकता गटबंदन हुआ वो अपनी सीट नहीं बचा पाए गटबंदन हुआ सीट खोदी और एक और दूसरे जो अपने आपको कहते थे कि हम एक दूसरी सीट और जो अपने आपको स्टार बेकवर्ड कहते थे स्टार बेकवर्ड कहने को तो वो ओक मुखिमंद्री हैं लेकिन एक बार उस गलती से कुर्सी पर बैट गए थे दुबारा उस कुर्सी पर नहीं बैट पाए ऐसे आपके स्टार बेकवर्ड है इसलिए ये गड़वन्दन केवल विशार दलों का नहीं है ये जंता का संगम है और मैंने कई मोकों पर कहा यही गड़वन्दन है जो देश की राजनीद को दिशा जैने वाला है जो बात कभी डाक्टर भीमराामिडकर जी और डाक्टर रामनो लुईया जी से शरू ही थी अगर इतिहास के पन्ने हम पलटने और राजनीद के इतिहास के पन्ने हम पलट करके देखें ये वही गड़वन्दन है जो एक बार डाक्टर भीमरा अमिर्कर जी और डाक्टर रामन और लोया जी मिलकर के खड़ना चाहते थे दोनों मिलकर के एक साथ आगे बढ़ना चाहते थे लेकिन समय ने उन्हें मौका नहीं दिया लेकिन वही गड़ बंदन एक बार फिर बना था उस समय नेता जी और स्वरगे काशी राम जी ने मिल करके उस गड़ बन्दन को आगे बढ़ाने का काम किया है इसलिए जो डाक्टर भीमरा अमिड कर जी डाक्टर राम उनो लोईया जी जो सिद्धानत को ले जाना चाहते थे उनी सिद्धानतों को आदरी माइवती जी और हम समाजबादी लोगों ने मिल करके जमीन पोतानने का काम किया है ये प्रधान बन्ती जी तो पैड़ धोते रहे हम और आप केबल पैड़ धोना देखते रहे और उसके साथ साथ उन्होंने नौजबानों की नौकरियां भी धो दी किसी को नौकरी मिलने वाली नहीं है हमें और आप को जादिया कि बुलट ट्रेन आएगी बुलट ट्रेन और बुलट ट्रेन किसके लिए बनाना चाहती थी भारती जन्ता पाठी बुलट ट्रेन बनाना चाहती थी हीरे के जो एक्सपोर्ट करते हैं हीरों का जो कारोबार होता है हीरों का कारोबार जो सूरत से लेकर के मुंबई के बीच में है जो खुशात से लेकर के मारास्ट में उनके लिए बुलट ट्रेंड बन रही थी लेकिन बुलट ट्रेंड नहीं बनी हम समाजबादियों ने कहा कि हमें बुलट ट्रेंड की जरुवत नहीं है हमारे जवानों को बुलट फूप जैगिन की जरुवत है आज हमसे आपसे अगर उनके खिलाब बोल दे तो सार्टिफिकेट लेने का या सार्टिफिकेट हमसे और आपसे मांगते हैं कोई बात हम लोग कह दे हैं तो उसके लिए सार्टिफिकेट मांग लेते हैं हम उन्ही सार्टिफिकेट मांगने वालों से कहना चाते हैं कि डिम्बल के परिवार में इतने लोगों पर साटिफिकेट है फौज का कि आप हिसाब किताब लगा लो आपके पास किसी पर नहीं मिलेगा इतने साथी हो ये देश का चुनाओ है ये देश को तरक्षी के रास्ते पर ले जाने वाला चुनाओ है जब हम दुनिया में देखते हमारा देश कहा है हमारे प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि भारत को हमने ग्लोवल स्टेंडिंग बढ़ा दी है दुनिया में हमने न जाने कहां भारत को खड़ा कर दिया है लेकिन अगर हम आकडों में देखें तो आज हम दुनिया से नजाने कितना पीशे दिखाई दे रहे हैं दुनिया जितनी भी है भारत के आस पास बहुत तरकी कर लई बहुत खुशाली हो गया है लेकिन आज भी हम लोग गरीबी में हैं हमारा किसान दुखी है नौजवान के पास कोई नौखरी के अफसर नहीं है यह हमारे नौजवान अगर सपना देखना चाहें कोई तो वो सपना भी नहीं पूरा कर सकते ऐसी इस्तिती पैदा कर दी है जो हमारा देश आगे बढ़ रहा था उस देश को पीशे कर दिया अगर आकड़े निकालें आज तो हम भुखमरी में आगे हैं उन देशों के बराबर हो गए सुमालिया एथोपिया के बराबर हम हंगर इंडेक्स में पहुँच गए बीमारिया उठा करके देखें तो बीमारियां बढ़ती चली जा रही है कैंसर में हम आगे हैं डाइबडीज में हम आगे हैं हार्ट की बीमारी में हम आगे हैं ये पांस साल में नजा ने कितने पीछे छोड़ दिया और जो बदलाव लाना था वो बदलाव नहीं आया है जो खुशाली आने थी वो नहीं आई है ये पहली सरकार है जिसने हमने वादे के खिलाफ काम किया है कोई सरकार ऐसी नहीं जो अपने वादे के खिलाफ काम करती हो ये भार्टी जंता पार्टी की सरकार है जो वादा करती है उसके खिलाफ काम करती है इन्होंने कहा था कि हम करोडो नौकरी देंगे इन्होंने करोडो नौक्रिया नहीं दी जी-स-टी लागू करकर के और नोड़ बंदी करकर के करोडो नौक्रिया छेली कहते थे हम किसानों की आए दोगनी कर देंगे हम पूछना चाहते हैं बताओ कितने किसानों का आलू खरीदा है कोई हमें किसान बता दे जिसका एक किलो आलू भी सरकार ने खरीदा हो हम अपने कन्नौज के उन समाजबादी साथियों को और किसान भाईयों को बढ़ाई देना चाहते हैं जो आलू लेकर किहां से निकले जिस समय सड़ गय थे हमारे किसानों को खीवत नहीं मिली कन्नौज के हमारे काल करता थे किसान भाई थे जो किसान भाई यहां से निकले एक्सप्रेस वे से जल्दी पहुँच गए लखनों में उजाला नहीं हुआ था वो रास्ता भूल गए उन्हें जो जो बिल्डिंगें बड़ी दिखाई दी उनके सामने आलू फेक दिया और जब परसासन की आँख खुली तो उन्हों ने देखा कि एक कुछ गवरनर हाउस के सामने आलू पड़ा है कुछ मुखमंत्री जो बिधान सवा का सामने अकारेले नया बना उसके सामने आलू है और हमारे जो मुखमंत्री हैं उनकी आँ जो आलू फेके थे वो आलू उन्होंने अपने मुखमंत्री आवास में बनवा लिए दोबारा आलू दिखाई नहीं दिये हुआ आलू के हलात कैसे सोचो आप ये सड़क बनाई इसलिए कि किसानों का सामान बजार तक जल्दी पहुँच जाए सड़क पर आप चलेंगे तो आप जानते होंगे सड़क किसकी है ये सड़क पर चलो गो तो याद आएगी जैसे इत्र की याद आती है खुश्बू की वैसे इस सड़क पर चलने पर याद आती है कि सड़क है तो समाजवादियों जैसी है और ऐसी सड़क बनाई जिसमें हवाई जाज उतर गए और दो साल में बताओ भारती जन्ता पार्टी ने कुछ काम किया हो तो बताओ गाओं में एक बीमारी होती है गला घौटू बीमारी भारती जन्ता पार्टी को भी काम रोको बीमारी है काम रोको बीमारी मंडी बन रही थी मंडी का काम रोक दिया इतर का बड़ा प्लान लगा रहे थे हम फ्रांस से लिए करके आए थे जो दुनिया की इतर की राज़ानी है अगर फ्रांस को अपने एक शहर पर घमंड है गर्व है कि उनका शहर सबसे ज़्यादा खुश्बू इतर पैदा करता है तो भारत के लोगों को भी अपने कंदोच पे गर्भ है कि सबसे ज़्यादा खुश्बू अगर कहीं से आती है तो कंदोच से खुश्बू आती है वो कारखाना रोग दिया समाजबादियों ने पूल बनाए गंदा पे पूल बन गया और जिन साथियों ने देखा होगा बाड़ाई होगी पानी ज़्यादा रहा होगा लेकिन समाजबादी सरकार में जो पूल बन रहा तो उसका काम नहीं रुका एक साल के अंदर पूल बन के तयार हो गया हमारे कुस्दम खोर के भाई आये होंगे और हर्दोई की हमारी प्रत्यासी है उस्षा वर्माजी यह जानती होंगी कि एक अन्नाजच के लोग और हर्दोई के लोगों की मांग थी के एक पूल बन जाए गंगा पर कानून यह कहता था कि गंगा पे पूल नहीं बन सकता इतनी दूरी पर हमने का ये समाजबादियों की सरकार है इसमें कानून बदले जाते हैं और पुल वही पर बना करके समाजबादियों ने एक गंगा पे पुल बना दिया गंगा पे पुल बने, काली नदीपल पुल बने कई बार वहां भी पुल बन गए जिनों ने पुल मागें नहीं थे वहां भी पुल बना दिया समाजवादियों ने समाजवादी लोग तो पुल बना रहे हैं लोगों को जोड रहे हैं लेकिन भारती जन्ता पार्टी के लोग लोगों के बीच में नफरत फैलाने का काम कर रहा है दिनों का तोड़ने का काम कर रहा है एक दूसरे के बीच में खाई पैदा करने काम कर रहा है इसलिए हम आप से निबेदन करना चाहते हैं बहुत लंबी बातें हो जाएंगी यही जगे है जहां से मैं पहला चुनाव जीता था हमारे पुराने लोग खड़े हैं सामने तुम्हारे पीछे और आँ वहां बैठे देखो पुराने लोग जानते होंगे जब हम लोग आपकी उम्र के थे तभी यहां पर चुनाव लड़ने आये थे और वो चुनाव लड़ने का भी किस्सा ना जाने कैसा है एक पंडी जी ने कहा कि तुम्हारी शादी होते ही किस्मत खुल जाएगी मेरी 24 नमवंबर को शादी हुई और कन्नौज की जंता ने 18 फरवरी को मुझे लोग समा में भेज़ दिया मनोदीची जी जानते होंगे यही कोलने स्टोर जो आपने ले लिया अब होटल बना दिया है यही भारत होटल था इसी के एक कमरे में रहकर के पहला चुनाव लड़े थे और जब से वो चुनाव लड़े हैं कन्नौज की जंता से रिष्टा बन गया है चाहें कुछ बदल जाएं इधर से उधर चीज़े हो जाएं लेकिन कन्नौज से रिष्टा समाजवादी पार्टी का और हमारा नहीं तूट सकता यही भरोसा है हमारा आपका हम लोग तो यहां रादनीद सिखें और उस समय रादनीद में आये थे जब जनेश्य मिजजी ने खड़ा कर दिया जब जनेश्य मिजजी ने खड़ा कर दिया नियादम का सामने खड़ा कर दिया मैं भाशन नहीं दे पाया था केवल हमने बोट मंगा था लेकिन वहीं के नौजवानों ने गली गली में नारे लगा करके नारे लगा लगा करके मुझे जिताने का काम किया था किया के लोग हैं जो हमें अपने नाम से नहीं बुलाया कभी जो बुज़ुग रहे उन्होंने हमें अपने पुराने नाम से भी बुलाने का काम किया ये कन्नौस से नेता जी डाक्टर राम उन्हों लोईया जी और हमें मौका दिया है काम करने का सेवा करने का और आप जिंबल को मुख़ा आपने दिया है और वो भी इतिहास कन्नोश की जनताने बनाया था कि कोई जिंबल के सामने नहीं लड़ा और निर्वरो चुनाओ जीत करके चले गए ये भी इतिहास कन्नोश का है इसे कन्नाज का इतिहास बहुत पुराना है अभी जब मैं प्रियाग में गया संगम तो सबसे पहले मैं जाकर के समराथ हर्सवर्दन की परतिमा लगी उस पर फूल चढ़ाने का काम किया और इसलिए चड़ाया कि जो आज कुम के बहाने जो अपना सीना च़ड़ा कर रहे हैं ये कुम उनकी देन नहीं है हजारों साल से लोग कुम लगा रहे हैं वो सबसे ज़्यादा योगदान अगर किसी का है तो वही प्रतापी समराड हर्श बर्दन जिसने कुम का आयोजन कराने का काम शुरू किया है वो भी इसी धरती के हैं देश के राजा थे राज़ानी थी देश की देश की राज़ानी रही है कन्नाज और यहीं का पानी बैता बैता संग पहुंच जाता है लोग दावा करते देगी गंगा साफ हो गई जिन्नोंने हमें सिखाया कुम में नहना कभी मुख्यमंती जी को देखा कैसे कुम में नहे थे ऐसा कुम में नहे कि शायद वो कभी नहते नहीं है जब कुम में स्नान लिया तो सोचे कैसे स्नान लिया और आजकर टीवी पर बहुत लोग आ रहे हैं जब खो लोगे टीवी पर टीवी में दिखाई देंगे और अग्तो अपना चेनल भी बना लिया उन्होंने हम लोगों को उम्मीद थी टीवी पर नजर गड़ाए बैठे थे के कुम में आ रहे हैं तो शायद 56 निंज का सीना देखने का मौका मिल जाएगा लेकिन वो भी हस्रत हमारी है दूरी रह गई 56 निंज का सीना कोई नहीं देख पाया और याद रखना ये धोके से सरकार बनाने का काम किया है इनोंने जो लोग कहते थे कि एक सर अगर हमारा आया तो दस सर हम पाकिस्तान के लेकर के आएंगे बताओ इसी साल में 2019 में हमारे कितने जवान शहीद हुए हैं हम आप से 300 गए हिसाब नहीं ले रहे हैं 2019 में जितने जवानों की जान गई है भूल जाएए पिछले चार साल सारे चार साल भूल जाएए लेकि 2019 में जितने जवानों की जान गई हमारे शहीद हुए हैं अगर उनी के हिसाब किताब लगा लोगे तो आप कितने सर ले करके आओगे उसका भी हिसाब किताब बता दो हमसे तो सबाल करते हो अगर हम कोई सबाल पूछने हैं आपसे तो कोई सबाल पूछे हैं तो उसमें सबाल करते हो आप लेकिन आप यह नहीं बताना चाहते हैं कि आज भी हर दिन एक जवान शहीद हो रहा है वो आकड़े नहीं आ रहे हैं जब इने उस आकड़ों से फाइदा होगा तो वो आकड़े आएंगे लेकिन चनाव है इसलिए नहीं बताएंगे कि आज भी जवान वहाँ पर शहीद हो रहे हैं दुनिया की बहुत सारे देशों की सीमाएं हैं दूसरे देशों से कहीं इतनी जाने नहीं जाती होंगी जितनी अपनी भारत में जान जा रही हैं ये सीमाओं पर जान जा रही हमारे जवानों की किसान के बेटे की इसके अगर कोई जिम्मेदार है तो भारती जनता पाड़ी गलत नीतियां जिम्मेदार हैं जिसकी वज़ए से आज हमाई सीमाएं सुरचिज नहीं है इल्बे बहुत बड़े बड़े सवाल भी हैं देश के सामने हमें और आपको उल जा रहे हैं दूसरी चीजों में हमारे मुख्यमंद्री टूइट टूइट नहीं जानते हैं ना फेस्बुक जानते हैं और अगर फेस्बुक पे थोड़ी फोटो गड़वड हो गई तो पैचानेगा कौन इन्हें ये बताओ हमें और टूइट करा रहे हैं टूइट करा रहे हैं कि वाइरस कुछ गड़वड कर रहा है हमें तो ये लगता है कि मुखवन दीजे के पास कोई वाइरस है जो टूइट कर रहा है जिससे नुफसान हो रहा है इसलिए बहुत सारी बाते हो सकती कनौस से मैं आपसे अपील करने आऊँ निवेदन करने आऊँ अभी सरकार बनी थी आपने विकास देखा है खुशाली देखिए यही हमारा विकास नहीं इससे आगे भी विकास लेके जाना है हमारे किसानों को खुशाल बनाना है इन नौजमानों को नौखरी, रोजगार और इनके भविस को बेतर करने का काम समाजवादियों का है समाजबादी बिचात भारा इसको ले करके जाएगी अभी हमने अपना विजन डॉकुमेंट विजन डॉकुमेंट पेश किया जंदा के सामने बहुत सारी बाताइं रह गई हैं बहुत सी बातें जोड़नी हैं कि दुनिया में हम कैसे ताकतवर बने हैं जिस तरीके से उत्त प्रदेश में भरती की थी अगर समाजबादियों को मौका मिलेगा सरकार में और जब सरकार बनेगी तो बिना परिच्छा के जो भरती हुई थी पुलिस और पियसी में इसी तरीके से फौज में और पैदा मिल्टी में हम कराने का काम करेंगे तो नौक्रिया भी देनी है रोजगार के भी अफसर होने है और साथी साथ नया प्रधान मंतरी भी उत्तपर्देश से समाजवादियों को देना है इसलिए हम आप से कहना चाहते है कि बहुत सारे करमचारियों को जो उनकी पेंशन थी इनी भारती जन्ता पार्टी के लोगों ने पेंशन को बरवाद कर दिया जो योजना थी उसको अलग तरीके से पेश कर दिया जब समाजवादियों को मौका मिलेगा तो पुरानी पेंशन व्यवस्ता को बाल करने का काम हो कहीं से भी संसाधन जुटाने पड़ेंगे तो करने का काम समाजवादी लोग करेंगे वहीं मैं आपका धन्यवाद देता हूँ आभार पिकट करता हूँ यह गटबंदन तो है अधनी मैवती जी और समाजवादी पार्टी का यह गटबंदन तो है हमारा आपका बोर्ड भी बहुत है लोग मदद करना चाते हैं हर वर के लोग मदद करना चाते हैं हम अपनी कन्योज की जनता से निवेदन करना चाते हैं और अपेल करना चाते हैं कि अगर समाजवादी उन्हें कन्योज को आगे बढ़ाया है और कन्योज के समान की पैचान और गर्व से कहें कि आप कन्योज हैं अगर वो बापिस किया है तो एक एक बोर्ड कन्योज की जंता समाजवादी और डिम्पल यादब खुदे अभी तो थोड़ा बहुत काम हुआ इससे आगे भी काम होगा और उचाही तक ले जाएंगे और ये सड़क इसी ने बनाई है ये रफ्तार की सड़क तो है ही लेकिन इस सुरक्षा जो होनी थी वो रुख गई सुरक्षा इन्होंने वो भी छीननी सड़क की अगर सड़की सुरक्षा जो हम करना चाहते थे अगर वही सुरक्षा होती तो किसी भी गरीब की किसी भी गाड़ी च्छनाने बाले की जान नहीं जाती वो इंतजाम समाजवादी लोग करने जा रहे थे इन्होंने नहीं किया इसलिए रफ्तार दी तरकी दी खुशाली के रास्ते पे ले जाएं तो इस चुनाओं में भी अगर सड़क देश की सबसे अच्छी सड़क है तो जीत भी देश की सबसे अच्छी होनी चाहिए यही मैं आप से निवेदन और अपिल करना जाता हूँ साथी साथ एक बार फिर मैं आधरी सतीज मिश्याजी का धन्यवाद दूँगा कि वो पूरे परिवार के साथ आए उनके आने से नया जोश और मनोवल बढ़या है लेकिन हमारा कारकरताओं से निवेदन है कि अपने गाउं अपने महले में समझ लेना कि कैसे क्या मनाना है समझाना है अपने बिहार से अपने महनत से क्योंकि आखिरकार चुनाओ तो कारकरताओं को लणाना है एक बार नेता तो इदर उदर देख सकते हैं लेकिन हमारा समाजवादी कारकरता समाजवादी कारकरता इद उदर देखेगा, वो हमारी मदद करेगा, समाजवादी पार्टी मदद करेगा. अगर चाहते हैं कि एक अहिछास बोटों से जीते पार्टी, तो आपको लोगों को मनाना भी पड़ेगा, आपको समझाना भी पड़ेगा और अगर आपकी कोई गलती है जिसकी वज़े से नाराज है तो वो गलती भी स्विकार कर लेना माफी मग लेना और इस शुनाव में स्तहोग ले लेना जिससे कि एतिहासिक बोटों से समाजवादी पार्टी गीते कोई मुकाबला नहीं है हमारा आपका मुकाबला भारती जन्ता पार्टी से कभी नहीं रहा हमारा आपका मुकाबला तो भौजन समाजवादी से रहता था कभी मुकाबला नहीं था बीजेपी से कभी था बीजेपी से मुकाबला बताओ ये बीजेपी वाले तो जानते हो कैसे हैं मुकाबला बहुजन समाज पार्टी से था और आज जब सतीज मिश्राजी साथ हैं तो कोई रोख नहीं सकता है यतेहां सिक्पोटों से इनी शब्दों के साथ मैं धन्यवाद देता हूँ और हमारी पार्टी के जितने नेता आये हैं में उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे कायकरता जो जोश और मनोवल बढ़ाते रहे उन सभी कायकरताओं को बहुत बहुत बदाई इस उम्मीद और इस भरोसे के साथ कि जब बोट पड़ेगा तो एतिहासिक बोट होगा सबसे बड़ी जीत डिम्पल यातव की यहां से होकर की जाएगी बहुत बहुत बदाई बहुत बहुत धन्यवाद आप सब कर और मनोव दीच्छी जी का भी एक बार पर क्लिक करें सब्सक्राइब बटन के साथ ही घंटी बनी हुई है उस पर जरूर क्लिक करें ताकि जब भी हम नया वीडियो अफ्लोड करें आपको तुरंत इसकी जानकारी मिल जाए और आप लगातार जुड़े रहें रेड नेटवर्क के साथ